नमस्कार, आप देख रहे हैं AIPPA. मैं हूं आपके साथ अर्सला खान। AIPPA यानी all India progressive politics association. जी हाँ, ये वही संगठन है जो देश में प्रगतिशील राजनीति को बढ़ावा देता है, जो बात करता है जनता के मुद्दों की। इसी कड़ी में आज मैं मौजूद हूँ ब्रह्मपुर इलाके में, जिसका वार्ड नंबर है 35। आम लोगों से जुड़ के पूछेंगे, जानेंगे क्या कुछ समस्याएं हैं, क्या विकास हुआ है यहाँ पे या बदलाव देखना चाहेंगे। सबसे पहले आपसे शुरुआत करेंगे, आप बताइए क्या समस्या है गांव अ, इलाके की?
ये ये दुनिया ये ये सगली पुलिया दोनों नाली या में कर रखी मेरे द्वारा। हाँ यूरिना देख आप देख लो कोई हम दूरी थोड़ी है।
जैसे कि आप देख पा रहे हैं कितनी खराब दशा है सड़क की, तो कोई विकास नहीं नज़र आ रहा है, काफ़ी समस्याएं हैं।
हाँ ये सब ये सब देखी है सब जाने।
तो ये अभी जैसे पार्षद हैं, कोई सुध नहीं लेता है,
ना नहीं कई कई बार कई मैंने मन किया क्या करो नहीं नोएडा काले नोएडा मान दे या नोएडा
तो कुछ विकास नहीं देखने को मिला। इसके अलावा और क्या समस्या है? पानी की, बिजली की समस्या है,
हाँ, पानी पानी बिजली की हाँ पा, वो तो है ही ना खैर हाँ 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 ना ना बिजली आ बिजली हाँ बिजली आती है।
वो भी समस्या है। पानी आता है? पानी आता है? बिजली आती है? और लोगों से जानेंगे।
मैं इतना तेज ना हूँ भाई नहीं।
हाँ, आपसे, आप बताइए, आपका नाम?
नाम अनिल कुमार। यहाँ पे जब बारिश आती है तो सारा पानी भर जाता है। आने में लोग वहाँ को परेशानी होती है। रास्ता साफ़ नहीं हुआ, नाली साफ़ नहीं हुई, सारी दिक्कत, रोड पे सारा पानी भर जाता है, ये दिक्कत आती है।
काफी समस्याएं हैं।
जी जी, काफ़ी समस्या।
पानी पीने के लिए पानी कैसा आता है?
पीने के लिए तो पानी है, लेकिन ये जो समस्या है खाली जो नाली दिक्कत कर रही है, पानी ऊपर आता है बारिश में, सारा पानी भर जाता है, लोग बागों को परेशानी होती है। बारिश जब पड़ती है तो आधे आधे घोटू पानी भर जाता है, निकलने में दिक्कत।
इसके लिए आपने अपने पार्षद से बात नहीं करी?
बात करी थी, कह रहे थे हाँ देखेंगे बनाएंगे, ठीक है।
तो ये कब से ऐसा ही है? ये जो सड़क अभी हमने देखी तो वो कब से ऐसी है?
कई महीनों से है, लगातार पाँच छः महीने करीब हो गए।
और बारिश में आप कह रहे हैं कि और दशा खराब हो जाती है। हाँ, और क्या कुछ समस्याएं हैं? आपका नाम?
मैम मेरा नाम है रवि कुमार जाटव। यहाँ की समस्या ऐसा है, यहाँ के जो पार्षद हैं मौजूदा पिंटू सिंह, उन्होंने आज तक कोई विकास तो कराया नहीं, आपने देख भी लिया होगा। इससे बुरा हाल आगे है और किसी गलियों में उन्होंने काम नहीं कराया। और आप चलिए इन गलियों में एक पैसे का विकास नहीं। दूसरा, ये जो पार्षद है ना, भाजपा से पार्षद हैं और गांजा बेचते हैं। सबसे पहले तो यहाँ के आने वाली पीढ़ियों को ये ख़राब कर रहे हैं। भाजपा के पार्षद गांजा बेचते हैं और एक पैसे का विकास नहीं है। अभी मैं आपको और दिखाऊंगा गलियां, कुछ भी विकास नहीं है। अगर कोई पार्षद,
तो ये जैसे आपने बोला पार्षद गांजा बेचते हैं, उसका क्या मतलब आपके पास कैसे कैसे?
हाँ मेरे पास, मैं आपको एविडेंस दे दूंगा, प्रूफ है मेरे पास। जैसे ये अभी कुछ दिन पहले इनकी रैली रैली चल रही थी, तो उनके इंदिरापुरम से कुछ लोग आए थे, तो इसी के वो गांजा बेचते लोग।
ठीक है,
तो मैंने उनसे पूछा, भाई कहाँ से आए हो? इंदिरापुरम से। मैं क्या क्या रुपये में आया? पार्षद जी के पास जितनी भीड़ होती है ना, पैसा दे करके भीड़ बुलाते हैं।
वोट तो ऐसे मिलेगी नहीं, पैसा दे करके तब भीड़ बनाते। मैंने इनके चेले से बात करी तो उसने मुझसे खुद कहा, मेरे पास वीडियो है कि हम पार्षद जी का गांजा बेचते हैं।
तो पार्षद जी से अगर ये समस्या है तो ये तो पहले से होंगी ना, तो फिर जनता ने उन्हें मौका क्यों दिया?
हाँ। देखिए ऐसा है, मौका देने के लिए पहले भी पार्षद रहे, किसी ने सोचा कॉलोनी का है चलो काम करेगा, लेकिन मुझे सबसे बड़ी बात यह है इनको पहले भी टिकट मिल गया और ये वैसे भी इन पे कई क्रिमिनल मुकदमे भी हैं और बहुत लोगों को इन्होंने मारा, इन्हें फिर भी टिकट मिला और ये फिर दोबारा खड़े हो गए। इसमें किसी ने पूछा नहीं, सरकार सो रही है, ऐसे लोगों को टिकट दे दिया है तो ऐसे कैसे चलेगा।
तो आप बदलाव चाहते हैं,
देखिए बदलाव चाहते हैं, अब यहाँ कोई ऐसा लोग बने जो काम करे और समाज की वो करे।
सेवा करें, समाज के लिए विकास।
हाँ और देखिए अभी मैं बताता हूँ, प्रधानमंत्री आवास योजना से कुछ मकाने बने थे, उसमें पार्षद जी ने सबसे ज़्यादा घोटाला करा था। घोटाला ऐसे देखते मकान बना हुआ है पहले से तीन मंजिल, उस पर नेम प्लेट लगवा दी और उससे क्या हुआ, एक लाख रुपए पार्षद जी ने लिए और और बाकी के मकान मालिक ने लिए तीन लाख। ऐसे ऐसे करके इन्होंने बहुत तगड़ा, और कुछ तो ऐसे लोग हैं जिनके पार्षद जी ने पैसे तक नहीं दिए, जिनसे साठ हज़ार रुपये पहले ले लेते हैं ये। जैसे पहली किस्त आने से पहले, पैसे पहली किस्त आएगी तो उससे दस पचास हज़ार रुपये ले लेंगे, भाई तेरी किस्त आएगी तब और पैसे मिल जाएंगे।
तो भ्रष्टाचार बढ़ रहा है, विकास नहीं हो रहा है।
दस दस विकास नहीं है। मैं आपको दिखाता हूँ, अब चलिए इन गलियों में एक पैसे का विकास नहीं करा पार्षद जी ने। अगर बाई चांस कोई पार्षद जी के ऑफिस पे चला गया शिकायत लेके तो उसको उसके चेले मारते हैं, उन कोई वीडियो बनाएगा उसका फ़ोन तोड़ देते हैं, यानी कि फुल बदमाशी है पार्षद जी की। पार्षद जी ने एक पैसे का विकास नहीं करा।
तो सरकार तो कहती है बीजेपी के राज में तो गुंडागर्दी खत्म हुई है, माफिया गुंडागर्दी, लोग सुरक्षित है। आप इस बात को नहीं मानते?
देखिए मैं नहीं मानता, इस योगी सरकार में सबसे ज़्यादा भ्रष्टाचार और सबसे ज़्यादा बहन बेटियों के रेप हुए, सबसे ज़्यादा बलात्कार इस योगी सरकार में हुए। हाथरस देख लीजिए, और ये तीन चार बहुत मामले हैं, हाथरस होगा, कई मामले और हैं, कुछ भी नहीं होता।
तो गुंडागर्दी होती है कहना चाहते।
यहाँ गुंडागर्दी है फुल।
तो आप कैसी सरकार चुनेंगे, आप बताइए।
जब हम सरकार ऐसी चाहते हैं जो हमारे मुद्दों पे काम करे, हमारी सोचे। यहाँ देख लीजिए लाइट की व्यवस्था ऐसी है, तार टूट जाएगा कोई दिक्कत नहीं, कोई मर जाओ गिर जाओ, नालियाँ सफा। मैंने पिछले पाँच छः दिन से पार्षद जी को फ़ोन भी करा, मैं पार्षद जी नालियाँ सफा करा दो, लेकिन उन्होंने नालियाँ तक नहीं सफा कराई। तो नालियाँ के लिए फ़ोन करते तो कहते मैं तुम्हारी नाली सफा कराने के लिए पार्षद बनाऊँ क्या? ये इन्होंने विकास नहीं कराया, ये तो आने वाली पीढ़ी को ना नशे में झोंक रहे हैं। मैं आपको दिखाऊंगा, मेरे पास पूरा प्रूफ है। और पहले तो मैं चाहता हूँ यहाँ जो ये जो मीडिया है ना, ये भी ढंग से दिखाती नहीं है, बात को दबा देती है।
नहीं, AIPPA इन्हीं मुद्दों को, जो असल में जो मुद्दे हैं, जाति धर्म भेदभाव से हटके जो विकास के मुद्दे हैं ना, AIPPA उन्हीं मुद्दों को उठाता है, इसीलिए रवि जी आपके पास आए हैं और लगातार सरकार तक अपील पहुंचा रहे हैं। और और लोगों से भी पूछते हैं, आपका नाम?
मैम दीपक सिंह नाम है मेरा।
दीपक, क्या करते हैं आप?
मैं अभी पॉलिटेक्निक कर रहा हूँ मैकेनिकल से।
स्टूडेंट हैं।
जी।
अच्छा, वोट देते हैं?
बिल्कुल देते हैं।
कैसी सरकार चाहते हैं?
सरकार तो मैम आप जानती हैं कि जैसे आपने रवि रवि जी ने बताया है कि कोई विकास नहीं है।
हाँ, रवि जी के बात से सहमत हैं?
बिल्कुल सरकार पूरी यूज़लेस है कोई काम करके नहीं दिया अभी तक। अब अगर आप आगे देखेंगे रवि भाई तो ये बोल रहे थे पीछे यहाँ आगे भी विकास नहीं हुआ है कोई भी। आप कीचड़ देख सकते हैं पानी तो अपना समरसेबल यूज़ करते हैं बोरिंग करवा के भी ठीक है। पानी का कोई विकास नहीं है बस डाल के पाइपलाइन छोड़ रखी है कोई पानी नहीं आ रहा है। बाकी आपको रवि सभी भाई ने बता दिया आपको सब।
तो आप युवा हैं जैसे, तो आप शिक्षा के क्षेत्र में क्या देखते हैं? रोजगार है, अभी पढ़ रहे हैं, क्या कुछ समस्याएं आ रही हैं?
रोज़गार मैम क्या बताएं आपको समस्या तो सारी यहीं पर है लोकल सिटी में क्योंकि सपोर्ट उनका हो रहा है जिनके पास पैसा है जिनके पास पैसा नहीं है उनके लिए कोई मदद के लिए आता ही नहीं है। फैक्टली बात यही है।
अच्छा, आपका नाम?
जी।
सुनील है मैम। सुनील सुनील।
सुनील, आप क्या करते हैं?
मैं शॉप शॉप है मेरा।
अच्छा, तो वोट देते हैं?
दो शॉप चला यस।
कैसी सरकार?
सरकार जैसे सही नहीं है जैसे रवि जी ने बताया। अभी बारिश को दो दिन हो गए आप देख रहे हो। रास्ते के हाल देखो आप। रास्ता ऐसा हो रहा है जैसे अभी अभी बारिश हुआ हो और पानी नाली तो कभी सफाई होता ही नहीं यहाँ। नाली का कभी सफाई नहीं होता। और कीचड़ आप देख सकते हो हमें इतनी तकलीफ होती है हमारे तो अगर यहाँ पे बारिश हो जाए एक दिन तो पानी इतना इतना ऊपर तक होता है कि लोग पैदल नहीं चल पाते यहाँ पे। लोग पैदल यहाँ से नहीं जा पाते। गाड़ी की तो आप बात छोड़ो और हमारे दुकान मतलब बिल्कुल कोई कस्टमर समस्याएँ तो है।
समस्याएं हैं पे पानी कहना चाह रहे हैं, बारिश से फर्क पड़ रहा है रोजगार पे भी, क्योंकि आना जाना नहीं होता तो नहीं आते।
और नाली भी फुल हो जाते हैं और नाली की सफाई कभी नहीं होती यहाँ।
आप जो शिक्षा की हाँ आप जो शिक्षा की बातें कर रहे हैं ना, यहाँ से बेस्ट दिल्ली के सरकारी स्कूल है।
हाँ, रवि जी कुछ कह रहे हैं, रवि बताइए आप।
यहाँ पे आप सरकारी स्कूल जाके देखिए, बारिश पड़ेगी तो घुटने घुटने पानी भर जाएगा। यूपी के सारे सरकारी स्कूल जो हैं बिल्कुल बेकार हैं, क्योंकि स्कूल शिक्षा पे फोकस देते ही नहीं। अगर बच्चा अभी स्कूलें सारे बंद है कोरोना की वजह से, ये कह देते हैं कोरोना आ गया स्कूल बंद। अगर बच्चे पढ़ेंगे लिखेंगे तो इनसे सवाल पूछेंगे कि हमारा काम कैसे नहीं हो रहा। इसीलिए उन्होंने सोचा स्कूलें बंद करा दो तो बच्चे पढ़ेंगे नहीं लिखेंगे नहीं तो कैसे सवाल पूछेंगे। सबसे बड़ी शिक्षा की दिक्कत है। स्कूल यहाँ बिल्कुल चौपट है और यहाँ पे एक भी अस्पताल नहीं है। अगर यहाँ कोई बच्चा बीमार हो जाए या कुछ हो जाए तो यहाँ से विजयनगर जाएगा, पाँच सात किलो दस किलोमीटर जाएगा, तब वहाँ जाके उसे अस्पताल मिलेगा।
वो भी मैम रास्ता ऐसा हो रहा है कि एक एंबुलेंस आने में भी इतना तकलीफ होता है। एंबुलेंस भी कम से कम आधे घंटे में यहाँ पहुँचती है, एक घंटे में, क्योंकि रास्ते का प्रॉब्लम है। अगर रास्ता सही नहीं रहेगा तो फिर कैसे हमें साधन मिलेगा?
दीपक कुछ कह रहे हैं,
जी मैम नोटिस करने वाली बात है कि स्कूलों को बंद करवाया जाए कोरोना की वजह से। मैम रैलियाँ चल रही हैं इस टाइम कोरोना नहीं होगा। दारू के ठेके ओपन है इसमें कोरोना नहीं होता। लाइन लगी पड़ी है ठेके के पीछे और स्कूल बंद करवा रहे हैं कोरोना की वजह से। मैम अब बताइए क्या करें इसके लिए।
आप कुछ बताना चाहेंगे? आपका नाम?
सारा कुछ तो बिगड़ ही गया अब क्या बिगड़ेगा?
जैसे कि सिलेंडर।
सब कुछ ही बिगड़ रहा है।
हाँ,
सैलरी बोनस सही तो मिल रही है, काम धाम बोना चल रहा है। नोएडा की सारी कंपनियां तो बंद कर रखी हैं। क्या खा कुछ भी रोजगार नहीं है।
रोजगार नहीं है,
क्या खाऊं क्या पहनाऊं बच्चों को, नंगे उघारे फिरते बच्चे, स्कूल बोरिंग जाते हैं।
काफ़ी समस्याएं कह रही हैं।
सारी समस्याएं ही हैं खराब।
तो बताइए सरकार कैसी होनी चाहिए?
सरकार हमारी समझ तो बेकार है।
बहरामपुर की काफ़ी समस्याएं, जैसा कि आपने देखा भी, नाली की समस्या है, सड़क तरीके से नहीं बनी हुई है, काफ़ी और भी समस्याएं, स्कूल की फ़ीस लोग कहना चाह रहे हैं स्कूल की फ़ीस भी महंगी है। इसी के साथ बदलाव चाह रहे हैं कि पार्षद जी से भी काफ़ी समस्याएं हैं, कोई सुनवाई नहीं है, बदलाव चाहते हैं, नतीजा बताएगा 10 मार्च को, देखना बहुत ज़रूरी है। इसी की तरह AIPPA आपके सारी समस्याएं उठाता रहेगा और सरकार तक पहुंचाता रहेगा। इसी कड़ी में मैं लेती हूं आपसे अलविदा, नमस्कार।